वीडियो पर पहली बार आए हो तो वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दे, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बाजू में दिखने वाले घंटे को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दे।
यानी कि इस बार तैयार हो जाए एक परफेक्ट डीएसएलआर कैमरा खरीदने के लिए। दोस्तों स्मार्टफोन्स इतने ज़्यादा फीचर वाले स्मार्टफोन इतनी कम कीमत के ऊपर रोज़ाना एक से फ्यूचर एक स्मार्टफोन लॉन्च करता ही जा रहा है। हम लोग हैरान हो जा रहे हैं कि स्मार्टफोन को खरीदे तो कौन से कंपनी की खरीदे। रिसेंटली Xiaomi ने ग्लोबली लॉन्च कर दिया अपना नया स्मार्टफोन Mi 11 को। दोस्तों ये स्मार्टफोन भी बहुत ही ज़्यादा हाई फीचर वाला स्मार्टफोन है, जिसकी अनबॉक्सिंग अगर आप देखना चाहते हो तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं, मैं लेकर आने की पूरी कोशिश करूंगा। पर हाँ, प्राइस तो ज़्यादा है। और रिसेंटली सैमसंग ने भी लॉन्च कर दिया है। और रियलमी की बात करें तो एक से बढ़कर एक स्मार्टफोन महीने में दो या तीन लाता ही जाता है। खैर दोस्तों ये तो हो गए सारे स्मार्टफोन मेकिंग कंपनीज की बात। इसके अंदर वन प्लस की अगर हम बात ना करें तो ये नाइंसाफी की बात हो जाएगी। दोस्तों वन प्लस ने भारत की मार्केट में नंबर वन सेलिंग स्मार्टफोन बनने जा रहा है। ये लोगों का इतना ट्रस्ट जीत चुका है और इतनी बढ़िया फीचर वाले स्मार्टफोन्स इन्होंने ला रहे हैं, भारत के लोग ऐसे ही इस स्मार्टफोन को खरीद रहे हैं। दोस्तों वन प्लस की ये जो अपकमिंग स्मार्टफोन है जिसकी कैमरा के बारे में आप लोग अगर जानोगे और कहोगे मेरे को कमेंट्स बॉक्स में वाह क्या गजब था स्मार्टफोन। दोस्तों एक यूट्यूबर है डेव टू डी और इन्होंने कंफर्म कर दिया है और इन्होंने अनबॉक्सिंग भी दिखा दिया है। दोस्तों यानी कि मैं बात कर रहा हूँ वन प्लस कंपनी की वन प्लस नाइन प्रो और वन प्लस नाइन स्मार्टफोन के बारे में। तो ये स्मार्टफोन की screen quad H D plus display साथ में 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट होने वाला है। दोस्तों इस बार की जो इमेजेस निकलकर सामने आया है वो same to same OnePlus nine pro renders निकलकर आए थे नवंबर के अंदर, काफी ज्यादा मिलता जुलता है। पर यहाँ पर नोटिसेबल पॉइंट ये होगी कि थोड़े डिजाइन में चेंजेस देखने के लिए इस स्मार्टफोन में मिल रहे हैं एज कंपेयर टू प्रीवियस। दोस्तों इस दोस्तों इस बार की जो रिपोर्ट निकल कर आया है ना वो इंडिकेट कर रहा है कि वन प्लस नाइन फोन्स में एक मेजर अपग्रेड लेकर आने वाला है कैमरा डिपार्टमेंट, और वो भी एक कंपनी के साथ टीम अप ऑलरेडी कर चुके हैं, लीका कंपनी के साथ। ये स्पेशली कैमरा ऑप्टिक्स बनाते हैं और कहा जा रहा है और एक कंपनी के साथ इन्होंने टीम अप कर लिया है, स्वीडिश फोटोग्राफी कंपनी हैसलब्लैड। दोस्तों आप साफ साफ देख सकते हो कैमरा के ऊपर हैसलब्लैड नाम लिखा हुआ है। दोस्तों इस बार के स्मार्टफोन में एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार कैमरास मिलने वाले हैं, वो भी रेक्टेंगुलर शेप में आप शायद स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे। और साथ ही साथ एलईडी फ्लैश भी स्मार्टफोन में दिया गया है। खासतौर पर लेजर ऑटो फोकस स्मार्टफोन में दिया गया है, तो मेरा दिल यहीं पे जीत गया ये स्मार्टफोन। राइट साइड में देखोगे तो पावर ऑफ पावर ऑन की बटन दिया गया है, पर वही लेफ्ट साइड में वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन का रॉकर्स दिया गया है, जो काफी खूबसूरत कर्व डिजाइन देखने में मिल रहा है। और स्क्रीन के कॉर्नर में पंच होल कटआउट दिया गया है, जो सेल्फी खींचने में एकदम जबरदस्त लगेगा और देखने में साफ साफ नजर आ रहा है। यूएसबी टाइप सी पोर्ट दिया गया है अलॉन्ग साइड स्पीकर ग्रिल के साथ और सिम ट्रे भी दिया गया है।
लाइव इमेजेस हमको पता करके दे रहे हैं कि OnePlus 9 Pro की जो स्पेसिफिकेशंस एग्जैक्टली होने वाले हैं, quad HD plus display, 120 twenty hertz refresh rate, two fifty six GB storage और 11 जीबी रैम। और आप लोग कहोगे भाई ये स्मार्टफोन में 11 जीबी रैम कहाँ से आ गया? ये 12 जीबी वाला रिटेल यूनिट होगा जिसके अंदर 11 जीबी रैम आपको मिलने वाला है। दोस्तों ये स्मार्टफोन में कितना मेगापिक्सल्स कैमरा होगा ये तो रिवील नहीं हो गया है, पर प्रोसेसर भी रिवील नहीं हुआ है। एक्सपर्ट्स के द्वारा एक्सपेक्टेशन ये लगाया जा रहा है Qualcomm Snapdragon flagship processor triple eight होने वाला है। दोस्तों ऐसे एक स्मार्टफोन के बारे में आपकी क्या राय है, सजा है, सवाल है, जो भी है चैट सेक्शन में एक बार जरूर बताएं। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें और वीडियो देखने के लिए बहुत ही धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।